Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ एकदम चटपटा मसालेदार चिकन पोटा कलेजी बनाने का बहुत ही आसान तरीका, जो इतना टेस्टी बनता है ना कि मैं आपको बता नहीं सकती। अगर आप इसे एक बार बना के खा लेंगे तो आप इसे ज़रूर बार बार बना के खाना पसंद करेंगे। तो आप भी इस तरीके से एक बार चिकन पोटा कलेजी ज़रूर बना के देखिए, उम्मीद है आपको ये बहुत पसंद आएगा। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। चिकन पोटा कलेजी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने चिकन का हाफ के जी पोटा और कलेजी लिया है, जिसे मैंने पानी से अच्छे से क्लीन एंड वॉश कर लिया है। इसे वॉश करने के बाद भी इसमें हल्का सा स्मेल रहता है, तो इस स्मेल को हम निकालने के लिए क्या करेंगे, इसमें हम पानी ऐड करेंगे। अब इसमें हम आधा चम्मच नमक ऐड करेंगे और हाफ नींबू का जूस ऐड करेंगे। और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे, जिससे कि कलेजी और पोट का जो स्मेल होता है वो अच्छे से निकल जाएगा। देखिए 10 मिनट हो चुका है और पोटा कलेजी का जो स्मेल होता है वो अच्छे से निकल चुका है। अब इसे हम पानी से छान के अलग रख लेंगे। अब हम गैस ऑन करेंगे और एक कढ़ाई को अच्छे से गर्म होने के लिए रख देंगे। देखिए कढ़ाई अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें हम थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल ऐड करेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे कोई भी कुकिंग ऑयल का यूज कर सकते हैं। ऑयल को अच्छे से गर्म होने दें। ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें हम कुछ खड़े मसाले ऐड करेंगे। एक स्टार फूल, एक टुकड़ा दालचीनी, दो तेज़पत्ता, एक बड़ी इलायची, थोड़ा सा जावित्री, थोड़ा सा साबुत जीरा, तीन लौंग, तीन छोटी इलायची और छः से सात साबुत काली मिर्च लिया है। अब हम इन खड़े मसालों को हल्का सा मीडियम फ्लेम में फ्राई कर लेंगे। देखिए खड़े मसाले हल्के से फ्राई हो चुके हैं। अब इसमें हम तीन मीडियम साइज का एकदम बारीक कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे। पोटा कलेजी में थोड़ा सा प्याज ज़्यादा ही लगता है। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हम प्याज को अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाने तक फ्राई कर लेंगे। देखिए प्याज अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब इसे हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम दो बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। पोटा कलेजी में थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट भी ज़्यादा ही डालें। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम मीडियम फ्लेम में एक से दो मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे, जिससे कि इसका जो कच्चापन है वो अच्छे से निकल जाएगा। देखिए अदरक लहसुन का पेस्ट को फ्राई करते हुए एक से दो मिनट हो चुका है, ये अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब इसमें हम दो मीडियम साइज का बारीक कटा हुआ टमाटर ऐड करेंगे और इसी टाइम में हम इसमें सूखे मसाले भी ऐड करेंगे। एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक चम्मच हल्दी पाउडर, वन फोर्थ चम्मच काली मिर्च पाउडर और एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए यहाँ पे मसाला बिल्कुल ड्राई लग रहा है तो इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड कर लेंगे जिससे कि मसाला को फ्राई करने में इजी हो जाएगा। अब इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे और हम मसाला को कवर करके मीडियम फ्लेम में अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक कि टमाटर अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए और इससे ऑयल सेपरेट ना होने लगे। देखिए टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है और इससे ऑयल भी सेपरेट होने लग गए, यानी कि हमारा जो मसाला है वो अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब इसे हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम Pota Kaleji को ऐड करेंगे और इसी टाइम हम इसमें नमक ऐड करेंगे। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें। अब इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे और हम Pota Kaleji को कवर करके मीडियम फ्लेम में अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक कि इससे ऑयल सेपरेट ना होने लगे। देखिए इससे ऑयल सेपरेट होने लग गया, यानी कि Pota Kaleji भी मसालों के साथ अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब इसे हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम दही ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने तीन चम्मच दही ऐड किया है। अब इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे और यहाँ पे हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे और हम दही को लो फ्लेम में कवर करके अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक कि इससे ऑयल सेपरेट ना होने लगे। देखिए दही भी अच्छे से फ्राई हो चुका है क्योंकि इससे ऑयल सेपरेट होने लग गया है। अब इसे हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें पानी ऐड करेंगे तो इसमें हम बहुत ज़्यादा पानी ऐड नहीं करेंगे, सिर्फ पोटा को गलाने इतना ही पानी ऐड करेंगे क्योंकि कलेजी तो ऑलरेडी पक चुका है। अब इसमें हम एक चम्मच चिकन मसाला, चिकन मसाला आप किसी ब्रांड का ले सकते हैं, तीन हरी मिर्च और थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम कवर करके मीडियम फ्लेम में 10 से 12 मिनट के लिए पकने देंगे जिससे कि पोटा अच्छे से पक जाएगा। देखिए इसे पकते हुए 10 से 12 मिनट हो चुका है और पोटा भी अच्छे से पक चुका है। अब इसे हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए हमारा बहुत ही चटपटा मसालेदार चिकन पोटा कलेजी बन के रेडी हो चुका है। देखिए ग्रेवी का टेक्सचर भी कितना बढ़िया बन के आया है। अब इसमें हम लास्ट में कटा हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे और यहाँ पे हम गैस को ऑफ कर देंगे और इसे हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब ये गर्मा गर्म सर्व करने के लिए रेडी है।
अब मैं आपको चटपटा मसालेदार चिकन पोटा कलेजी को सर्व करके दिखाती हूँ। देखिए कितना बढ़िया चिकन पोटा कलेजी बनकर रेडी हुआ है और आपको देखने से ही पता चल रहा होगा कि कितना टेस्टी बना है और ये दिखने में जितना टेस्टी लग रहा है उससे ज़्यादा खाने में भी टेस्टी है। अब इसे आप गर्मा गर्म रोटी, चावल, पराठा, तंदूरी नान किसी साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो आप इस तरीके से एक बार चिकन पोटा कलेजी घर पे जरूर ट्राई करके देखिएगा। उम्मीद है आपको ये बहुत पसंद आएगा और यकीन मानिए अगर आप इसे एक बार बना के खा लेंगे तो आप इसे जरूर बार बार बना के खाना पसंद करेंगे। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें जिससे मेरी आने वाली नेक्स्ट रेसिपी की आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तब तक के लिए take care and good bye. Thank you for watching.